Hello dosto, कैसे हैं सभी। मेरा नाम है इरफान। इस video में मैं आप लोगों को S B two button single breast two button notch lapel coat cutting करना बता रहा हूं। मेज़रमेंट है लंबाई 30 inch, shoulder 18 inch, sleeve length 25 inch, chest 40, stomach 37, hip 41 और कॉलर है साढ़े सोलह इंच, सिक्सटीन एंड हाफ। नीचे से तीन इंच, थ्री इंच पे एक मार्क लगाएंगे। लेंथ लंबाई है 30 इंच, जितना लेंथ रहेगा उतना इस मार्क में रख देना है ऐसे 30 इंच, 30 इंच। सीना है 40 इंच, चेस्ट 40 इंच है। आर्मोल डाउन करेंगे पौने दस इंच, नाइन इंच थ्री फोर। पेट का सेंटर लगाएंगे, लंबाई का आधा करेंगे, हाफ करेंगे 15 इंच और 2 से 2.5 इंच प्लस करके मार्क लगाएंगे। हमने 2 इंच प्लस किया है, 17 इंच, 2.5 इंच भी प्लस कर सकते हैं आप। यहाँ आर्मोल से 1.5 इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे बैक कटिंग करने के लिए। पौने दस, डेढ़ इंच ऊपर, 17 इंच और 30 इंच। ये सेम मार्क एक और लगाएंगे मार्क स्ट्रेट करने के लिए। यहाँ ये जो किनारी पीस है यहाँ से 1 इंच, 1 इंच पे मार्क लगाएंगे। यहाँ हाफ इंच एक्स्ट्रा, डेढ़ इंच और यहाँ भी आधा इंच एक्स्ट्रा, 2 इंच और यहाँ 2 इंच। इस वाले मार्क को स्ट्रेट करेंगे, सीधा करेंगे। और यहाँ ऐसे शेप करेंगे। और यहाँ इसको ऐसे शेप करेंगे।
कॉलर है साढ़े सोलह इंच, नेक ब्रॉडनेस हाला का मार्क लगाएंगे सवा तीन इंच, कॉलर का पांचवा हिस्सा। यहाँ से वन इंच, एक इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे। ये एक इंच यहाँ इस तरह से रखकर सवा इंच पे मार्क लगाएंगे, यानी कि दो सूत नीचे। शोल्डर है अठारह इंच, अठारह का हाफ करेंगे नौ इंच और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन साढ़े नौ इंच। शोल्डर का हाफ करके plus half inch stitching margin. किनारी पीस से मेज़रमेंट करेंगे, ये बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ रखेंगे, जितना ऊपर है उतना ही नीचे, और एक इंच चालीस चेस्ट में क्रॉस बैग माइनस कर देंगे, कम कर देंगे। शोल्डर डाउन करेंगे, शोल्डर हम इसमें दो इंच डाउन कर रहे हैं तो एक इंच हमने ऊपर उठाया है और यहाँ एक इंच नीचे डाउन करेंगे। सवा दो इंच डाउन करने के लिए सवा इंच पे मार्क लगाएंगे और ढाई इंच डाउन करने के लिए डेढ़ इंच पे मार्क लगाएंगे। पिछले video में मैंने आप लोगों को डेढ़ इंच डाउन करके दिखाया था ढाई इंच शोल्डर के हिसाब से। इस video में मैं आप लोगों को दो इंच शोल्डर डाउन करके दिखा रहा हूँ। नॉर्मल जो शोल्डर है वो दो इंच ही डाउन करना है और अगर किसी का शोल्डर लो है तो सवा दो ढाई इंच तक कर सकते हैं। यहाँ से आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन। यहाँ पेट का छठा हिस्सा करेंगे, स्टमक को सिक्स से डिवाइड करेंगे और प्लस हाफ इंच मार्जिन। पेट है सैंतीस, सैंतीस का छठा हिस्सा सवा छः और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन। ये पौने सात इंच है, पौना इंच थ्री फोर प्लस करके यहाँ नीचे मार्क लगाएंगे साढ़े सात इंच पे। यहाँ से चाक के लिए मार्क लगाएंगे साढ़े सात इंच और एक इंच मार्जिन। यहाँ से पौने दो इंच मार्जिन और यहाँ भी पौने दो। बॉटम में मार्जिन रखेंगे दो इंच, टू इंच। आप ये मार्जिन कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं।
बैक का मार्क कंप्लीट हुआ है। फ्रंट कटिंग करने के लिए यहाँ से आधा इंच, हाफ इंच पे एक मार्क लगाएंगे और इस मार्क को नीचे से लेकर ऊपर तक स्ट्रेट करेंगे, सीधा करेंगे। video को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। यहाँ से सिलाई का मार्जिन छोड़कर, स्टिचिंग मार्जिन छोड़कर इसको हाफ एंड हाफ करेंगे। बीच सेंटर पे एक मार्क लगाएंगे। ये सभी मार्क स्ट्रेट करेंगे, सीधा करेंगे। यहाँ से सीना का चौथा हिस्सा दस चौके चालीस, टेन फोर ज़र फोर्टी, सीना चालीस है, एक इंच तख्ती लेस कर देंगे, कम कर देंगे। सवा इंच भी कम कर सकते हैं। चालीस सीना में एक से सवा इंच तख्ती कम कर लेना है। हमने एक इंच कम किया है। अब इस वाले मार्क से ऊपर स्ट्रेट करेंगे, सीधा करेंगे। यहाँ सीना का चौथा हिस्सा दस चौके चालीस और यहाँ भी दस चौके चालीस। यहाँ ये जो स्ट्रेट मार्क है यहाँ से पौने दो इंच पे मार्क लगाएंगे, वन इंच थ्री फोर।
यहाँ से पौने दो इंच पे मार्क लगाएंगे वेल्स पॉकेट के लिए, वॉलेट के लिए। सीना चालीस है, चार इंच का पॉकेट बनाएंगे हम। इसका एक मिडल मार्क, आधा इंच ऊपर, एक इंच और यहाँ भी एक इंच। इस वाले मार्क से पौना इंच थ्री फोर पे एक मार्क लगाएंगे। लंबाई का तीसरा हिस्सा करेंगे, लंबाई तीस है, दस तिहाई तीस। ये हमारा नीचे से फर्स्ट का जाएगा और पॉकेट भी इसका स्ट्रेट बनेगा। सेकंड बटन होल के लिए, सेकंड काजा के लिए यहाँ से साढ़े चार इंच पे मार्क लगाएंगे, फोर एंड हाफ। यहाँ से आधा इंच ऊपर एक मार्क लगाएंगे। ये जो बीच सेंटर है इसको मेज़रमेंट करेंगे स्ट्रेट करने के लिए, एक इंच अंदर। यहाँ से इस मार्क को मेज़रमेंट कर लेंगे, ये जितना है बिल्कुल सीधा करने के लिए मार्क लगा लेंगे। पेट डांट के लिए दो सूत नीचे और दो सूत ऊपर, आधा इंच हम इसमें पेट डांट निकालेंगे। यहाँ से ढाई इंच नीचे एक मार्क लगाएंगे, ये हमारा डांट के लिए। फ्लाप का मार्क लगाएंगे दो इंच। बॉटम राउंड है तो फ्लाप को भी ऐसे राउंड कर देंगे। यहाँ से आधा इंच पे एक मार्क लगा लीजिए और यहाँ से एक सूत अंदर लेते हुए ऐसे शेप कर लेंगे बढ़िया फिटिंग के लिए।
लूजिंग का मार्क लगाएंगे। हिप के फार्मूले से मैंने आप लोगों को लूजिंग का मार्क लगाना बताया हुआ है। इस video में मैं आप लोगों को दूसरा तरीका बता रहा हूं, क्योंकि कई लोगों को हिप के फार्मूले से समझ में नहीं आता है, तो इसलिए मैं दूसरा तरीका बता रहा हूं। हिप है 41 और स्टमक है 37, 3 इंच, 3 इंच का गैप है पेट और हिप में। यहाँ 1 इंच, 1 इंच पे मार्क लगाएंगे। इसको मेज़रमेंट करेंगे, ये जितना है यहाँ इस मार्क में ऐसे रखेंगे और ये यहाँ तक मेज़रमेंट करेंगे और इसको उठाकर इसको यहाँ इस वाले मार्क पे ऐसे रखेंगे। सीना है 40, 40 का आधा करेंगे, हाफ करेंगे, 20 इंच, 20। यहाँ से हम लूजिंग का मार्क लगाएंगे। ये slim fit tight fitting cutting करना मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तो यहाँ से 4 इंच पे मार्क लगाना है। लूजिंग प्लस सिलाई का मार्जिन इसमें ही आएगा। तो चेस्ट में 5 इंच लूजिंग देने के लिए यहाँ से 4 इंच पे मार्क लगाएंगे, 4 इंच। टाइट फिटिंग के लिए 4 इंच मार्क लगा लीजिए और मीडियम फिटिंग के लिए 4.25 से 4.5 इंच पे मार्क लगा लीजिए और लूज फिटिंग के लिए 4.75 इंच या फिर 5 इंच भी आप लगा सकते हैं। टाइट फिटिंग के लिए 4 इंच पे मार्क लगाना है। यहाँ इसको मेज़रमेंट करेंगे, ये जितना है सेम उतना ही इस मार्क पे ऐसे रखेंगे और यहाँ तक मेज़रमेंट करेंगे, इसको उठाकर इस वाले मार्क पर रखेंगे। पेट का आधा 18.5 इंच, स्टमक का हाफ 18 एंड हाफ। टाइट फिटिंग के लिए यहाँ से 3 इंच, 3 इंच पे मार्क लगाना है। लूजिंग और सिलाई का मार्जिन इसमें ही ऐड है। मीडियम फिटिंग के लिए आप 3.25 से 3.5 इंच पे मार्क लगा सकते हैं और लूज फिटिंग के लिए 3.75 से 4 इंच पे। ये टाइट फिटिंग है तो हमने यहाँ 3 इंच पे मार्क लगाया है। लूजिंग और सिलाई का मार्जिन इसमें ही है। सेम यहाँ इसको ऐसे मेज़रमेंट करेंगे।
हिप है इकतालीस, इकतालीस का हाफ करेंगे साढ़े बीस इंच। हिप का half twenty and half. Tight fitting के लिए यहाँ से साढ़े तीन इंच पे मार्क लगाना है, थ्री एंड हाफ। मीडियम फिटिंग के लिए आप पौने चार से चार इंच लगा लीजिए और लूज फिटिंग के लिए सवा चार से साढ़े चार इंच। हमने टाइट फिटिंग के लिए स्लिम फिट के लिए साढ़े तीन इंच पे मार्क लगाया है, थ्री एंड हाफ इंच। यहाँ से आधा इंच नीचे एक मार्क लगाएंगे। ये हमने जो पेट डाट, ये हमारा पेट डाट यहाँ आधा इंच का है तो यहाँ भी आधा इंच डाउन कर लेंगे। अगर पेट डाट पौना इंच निकालेंगे तो यहाँ पौना इंच मार्क लगाना है। पेट डाट हमने आधा इंच लगाया है तो यहाँ आधा इंच हमने डाउन किया है। दामन में मार्जिन हमने दो इंच दिया था बैक में, तो यहाँ भी दो इंच पे मार्क लगाएंगे। यहाँ से डेढ़ इंच पे मार्क लगाएंगे, one and half inch bottom round करने के लिए।
यहाँ हम इसको हाफ एंड हाफ करेंगे, एक मिडल मार्क लगाएंगे बीच सेंटर। पुराने video में मैंने आप लोगों को इसको हाफ एंड हाफ करना बताया हुआ है। इस video में हम एक चेंज करेंगे, यहाँ से वन सेंटीमीटर आगे की तरफ एक मार्क लगाएंगे, एक सेंटीमीटर। पहले मैं ये नहीं करता था लेकिन अब मैं कर रहा हूँ। इससे जो है फिटिंग थोड़ा और भी अच्छा आता है, रिंकल नहीं आता है, तो आप भी ये कर लीजिएगा। हाफ एंड हाफ करके वन सेंटीमीटर आगे की तरफ बढ़ा लीजिएगा। पहले मैं ये नहीं करता था, अब मैं ये कर रहा हूँ, इसलिए आप लोगों को बता रहा हूँ। यहाँ से पौना इंच थ्री फोर अंदर एक मार्क लगाएंगे। यहाँ से डेढ़ इंच और यहाँ से आधा इंच ऊपर एक मार्क लगा लीजिए। यहाँ से हम डाउन करेंगे, चालीस सीना है, तीन इंच। यहाँ से लेपल का ब्रॉडनेस, लेपल का चौड़ाई रखेंगे। इसमें हम पौने तीन इंच रख रहे हैं, टू इंच थ्री फोर। आप ये कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ से हम पिक का मार्क लगाएंगे, ठोका का, डेढ़ इंच में एक सूत कम। यहाँ से शोल्डर डाउन करेंगे। शोल्डर हमने बैक में दो इंच डाउन किया है, तो यहाँ भी हम दो इंच के फार्मूले से चलेंगे, जैसे कि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। कई लोग पूछते हैं कि सर आप शोल्डर डाउन कैसे करते हैं। हमने जो शोल्डर डाउन किया है वो दो इंच डाउन किया है, एक इंच हमने यहाँ से ऊपर उठाया है और एक इंच यहाँ से डाउन किया है। टोटल जो शोल्डर डाउन है वो दो इंच है। यहाँ हमने आधा इंच, हाफ इंच ऊपर किया है, तो यहाँ भी आधा इंच ऐसे मार्क रखकर और यहाँ दो इंच पे मार्क लगा लेंगे। ये हमारा शोल्डर डाउन हो गया। सबसे सिंपल और सबसे इजी तरीका बता रहा हूँ। इस वाले मार्क में ऐसे रखेंगे, वन फोर, दो सूत यहाँ कम कर देंगे।
लेंथ लंबाई का मेज़रमेंट करके दिखा रहा हूँ। ऊपर से आधा इंच सिलाई का मार्जिन छोड़कर लंबाई है तीस इंच, थर्टी इंच, तो ये तीस इंच रेडी आएगा। यहाँ हम एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ के कटिंग करेंगे। यहाँ आधा इंच, हाफ इंच मार्जिन छोड़ के कटिंग करेंगे। video ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैंने इस video को दो पार्ट में बनाया है। फर्स्ट पार्ट में मैंने आप लोगों को बैक, फ्रंट और साइड पीस कट करना बताया है। सेकंड पार्ट में मैंने आप लोगों को इसका स्लीव बाजू कटिंग करना बताया है। video के लास्ट में एंड स्क्रीन के ऊपर इसका सेकंड पार्ट मैं दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा।